हेलो गाइस कैसे हो आप सब आशाय बहुत बढ़िया होगे आज हम आपके साथ मिलके बनाने जा रहे हैं पालक और सरसो का साग पालक और सरसो का साग बनाने के लिए हमने धाई सो ग्राम पालक लिए है ये एकदम ताजी पालक है और ये 500 ग्रामी हमने सरसू लिए है और इसमें डालने के लिए आप अपने तीखे के अनुसार हरी मिर्च कम या जादा कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे इसका एक एक पत्ता अलग करके इसका भी एक एक पत्ता अलग करके और हरी मिर्च की डंडी अलग करके इन सब को अच्छे से धो के मिक्सर में पीस लेंगे ऐसे ही हमें अभी ना इसको उबालना है ना कुछ करना है अभी इसको हम ऐसे ही एक एक पत्ता ऐ लिया है और इसी में हम यह हरी मिर्च जो हमने डंडी देखिया अलग कर दिया इसी में अच्छे से अब धो के इसको मिक्सर में पीस लेंगे अभी हमने ना इसको उबाला है और ना कुछ किया है यह देखे गाइस हमने पालक सरसू और हरी मिर्च तीनों को हमने अच्छे से ध 3 ड़का लगाने के लिए हमने 2 कली लैस्ण के लिए जो हमने बारी काट लिए एक प्याज हमने बारी काट लिया यह अद्रग का एक एंच का टुकड़ा है जो हमने कद्दू कस कर लिया है कद्दू कस करने से क्या होगा यह एकदम साग में मिक्स हो जाएगा और टेस्ट बहुत ही बढ़ी आएगा और दो टमाटर हमने लिये हैं जो अभी हम बारिक काट लेंगे और यह दो से तीन टमाटर हमने लिये हैं जो मिक्सर में पीस लिये है यह एकदम टमाटर उसमें मिक्स हो जाएंगे जिससे एकदम खट्टे पन में सागोगा तो बहुत बढ़िया टेश्ट आएगा और इधर तड़का लगाने के लिए हमने कढ़ाई में घी डाल दिया है जो हमारा गरम हो रहा है यह देखिए घी हमारा गरम हो गया है अब इसम में डाल देंगे इसको भूंनने तक यह देखिए लहसून अमारा बून गिया है अब इसी में हम पयाज rolls और अधरक हमने कद्द फिरीये वह भी आ हम इसी में डाल देंगे देखिए पयाज और अधरक flems Blick्ए बून लेंगे aos अध्रक कश्था पन दूर था और प्याज भीन को अच्छे से भून जाए और जितनी देर में हमारा प्याज और अद्रक भूनजा इसी में मसाला डाल देंगे ये पिसा धनिया एक चमच और नमक है स्वाद की अनुसार इसको भी हम इसे में डालके अच्छे से भून देंगे यह देखिए प्याज भी हमारा गाइस भून गया है अब इसी में हम टमाटर डाल देंगे जो हमने एक बारी काटा हुआ है इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे और इसी टमाटर के साथ ही हम जो हमने टमाटर पीसे हुए है थोड़े से मिक्सी में वो भी हम इसी में डाल देंगे और एक साथ ही हम ये सब कुछ भून लेंगे अब इसको हम धकके रख देंगे क्योंकि हमारा नमक भी डिल चुका है और पिसा धनिया भी ड्ल चुका है तमाटर हमारे rist. अच्छे से गल जाउएंगे और पकने जाएंगे यह देखें गास्ट पांक के से ट्माटर अच्छे से गल गई यह देखियिए अट्दम पक गए अच्छे से अब 2 मिनट मैंने अर पकाएंगे उसके बाद हम साइस में पीचा प्यट फ़िशा हुआ है और पालक सरसो हमारी कच्ची है इसलिए हम इसको कम से कम 15-20 मिनट तक भूनेंगे ताकि हमारी अच्छे से भून भून के पालक बहुत बढ़िया टेश्टी साग बनेगा और यह जटपट बनने वाला है इसमें बरतन भी हमारे कम लगते हैं आप एक बार इस तरह बना के गया एकदम पालक सरसो अच्छे से पक गई और साग हमारा बनके रेटी हो गया देखिए इस तरह आप बनाएंगे तो आपके साग बनाने में बरतन भी कम जूठे होंगे और एकदम तुरंती तड़का लग जाएगा अलग से उबालने पीसने करने का कोई जंजट नहीं इ एक बार बना के जरूर देखिएगा यह देखिए गाइस साग हमारा बनके रेटी हो गया कितना ही बढ़िया कलर आया इसका और कितना ही बढ़िया आप टेश्ट है आप एक बार इस तरह बना के खा के जरूर देखिएगा अगर अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए ह तो subscribe भी कर दीजिए और इस तरह साग एक बार बना के आप जरूर देखिएगा यह बहुत ही healthy साग होता है आँखों के लिए भी बहुत फायदा करता है और सर्दी को तो बहुत मजाता है सर्दियों में खाने में इसके साथ आप चाय मकाई की रोटी बनाएए चाय किसकी भी बहुत ही tasty लगते हैं अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो subscribe कर देजिएगा कमेंट करके बताएगा जरूर कि यह सर्द्सो और पालक का साग आपको कैसा लगा बाबाए